Bihar आइए आपका नर्क में स्वागत है। अगर आप ऐसा कहीं लिखा हुआ पढ़ें तो आप क्या सोचेंगे? नमस्कार, मेरा नाम है सौरभ सिंह और आपका स्वागत है The Bharat Junction पर। आज हम बात करेंगे Bihar के उन दिनों की जब Bihar में लोग 6 इंच छोटे होने लगे थे। आप भी हैरान हो गए होंगे और सोचेंगे कि ये कैसी बातें मैं कर रहा हूं। तो चलिए सुनिए, ये एक ऐसा किस्सा है जो हम सबको सुनना चाहिए। 1977 में belchi kand के बाद 80 के दशक में मध्य Bihar के Bhojpur, Patna, Aurangabad, Gaya, Jahanabad, Nalanda और Sivan पर जमीन पर कब्जे के लिए जातीय संघर्ष का केंद्र बन गया। कुर्मी, भूमिहार, राजपूत और निचली जातियों ने सेनाएं बना ली। एमसीसी, माले और एमएसए के नीचे जातियों के लिए सशस्त्र संघर्ष शुरू कर दिया। सात बड़े नरसंहार हुए। पारस बीघा 1980 में 13 दलितों की हत्या, पिपरा 1980 में 14 दलितों की हत्या, गैनी 1982 में 6 दलितों की हत्या, केत बिगहा 1985 में 10 दलितों की हत्या, अरवल 1986 में 21 हरिजनों की हत्या, डामेचेक भगौरा में उन्नीस सौ सत्तासी में बावन राजपूतों की हत्या। ये बड़ी घटनाएं हैं। छोटी घटनाओं को अगर मिला दें तो 1980 से 90 के बीच में कम से कम पांच लोग मारे गए। हर चौथे महीने नरसंहार की खबर अखबारों की लीड स्टोरी हुआ करती थी। कहीं कुर्मी सेना और एमसीसी लड़ रही थी तो कहीं रणवीर से की सेना मुकाबला एमएसके और माले से हो रहा था। भू सुधारक लागू ना कर पाने और निजी सेनाओं पर लगाम लगाने में तंत्र बुरी तरीके से फेल था। गंगा के एक तरफ का इलाका धू धू कर कर जल रहा था तो एमसीसी का नारा था छह इंच छोटा कर देंगे, मतलब सिर काट देंगे। Aurangabad के दरमिया में इसका विभत्स रूप दिखा जब राजपूत जमींदार अंबिका सिंह के परिवार के ग्यारह सदस्यों की हत्या सिर काट कर कर दी गई। देश विदेश के अखबारों में Bihar में उपनाम दिए जाने लगे। कुछ नाम ऐसे थे, Bihar जहां धरती का अंत होता है, Bihar आइए आपका नर्क में स्वागत है। यही लाइन मैंने आपको ऊपर बताई थी। Bihar नब्बे के दशक में क्या था और Bihar आज की डेट में क्या है, ये आप अंतर साफ समझ सकते हैं। Bihar जहां एक तरफ बदलकर अब कुछ शांति की ओर बढ़ चला है, तो वही पुराने परिवार आज से फिर हावी है Bihar की राजनीति में। आप सोचिए, आप किसको अपना मतदान करेंगे, आप किसको अपनी सत्ता देंगे? क्या आप फिर से वही नब्बे का दशक दोहराते हुए Bihar के अंदर देखना चाहते हैं? फिर से वही बाहुबलियों और नेताओं की साठगांठ देखना चाहते हैं? क्या आप फिर से अपनी जमीनों को गंवाते हुए देखना चाहते हैं?
आप हमारे इस वीडियो पे जो भी राय रखते हो हमें कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बताएं। या आप हमारा ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर जरूर करें। या आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।